और हमारा जो परिवार है इस चुनाव में मजबूती के साथ मंत्री जी के साथ इस चुनाव को लड़ेगा।
मैं खड़क सिंह, subhash chaudhary का बड़ा भाई नंगला लक्की सिंह से सारा परिवार हमारा गौरव गौतम के साथ है।
जी,
हमारे एक छोटे भाई का बच्चा पवन, उसने एक बहुत बड़ी भारी नालायकी करी है। हमें भी धोखा दे करके गया कि मैं कहीं नहीं जाऊंगा आप लोगों को पूछे बगैर, लेकिन उसने हमें धोखा दे करके वहां दूसरी जगह उसने समर्थन अपना किया है।
नमस्कार, मुझे मजबूरन ये वीडियो बनाना पड़ रहा है क्योंकि काफ़ी सारी अफवाहें मेरे पापा के और मेरे परिवार के खिलाफ बोली जा रही है मीडिया में।
दोस्तों नमस्कार, मैं संजय मग्गू और मौजूद हैं Desh Rojana के डिजिटल मीडिया मंच पर। सियासत के कई रंग हैं, सियासत के कई प्रकार हैं, सियासत कई प्रकार के अद्भुत रंग लिया करती है। उनके अंदर कई रंग होते हैं। कोई रंग होता है सिंपैथी का, कोई रंग होता है किसी के प्रति यदि कोई व्यक्ति चुनाव में लगातार हार दर्ज करता रहा हो तो फिर लोगों की सिंपैथी आती है कि भाई इस व्यक्ति को बहुत समय हो गया, इसकी मदद की जाए। कई बार ऐसा होता है कि कोई बड़े सियासतदान या किसी क्षेत्र के ठोंडा, मुखिया, मुकदम या राजनीति में सक्रिय रहे, इस प्रकार के लोग अगर दिवंगत हो जाते हैं और उनके परिवार के लोग चुनाव में हुआ करते हैं जो लोग, तो उनके लिए एक सिंपैथी होती है, देखिए कि इस परिवार से इन्होंने बड़ी सेवा की थी और ये परिवार का व्यक्ति चुनाव मैदान में है। लेकिन एक राजनीति वो होती है कि जो किसी के जाने के बाद पॉलिटिशियन किया करते हैं या फिर उनकी राजनीतिक, जिन लोगों की राजनीतिक महत्वाकांक्षाएं होती हैं, जिन लोगों की सोच होती है कि हमारी राजनीतिक महत्वाकांक्षा कैसे पूरी होगी। मैं सारी बात का आपसे जिक्र इसलिए कर रहा हूं कि हरियाणा के अंदर विधानसभा का चुनाव चल रहा है। आज मतदान के लिए लगभग 12 घंटे का समय बाकी बचा है। कल सुबह यानी कि शनिवार की सुबह 7 बजे मतदान शुरू हो जाएगा और हरियाणा की जनता तय करेगी कि अगले 5 साल के लिए हरियाणा का भाग्य विधाता कौन हो, palwal का नुमाइंदा कौन हो, इसको लेकर भी चर्चाएं हैं। palwal के लिए अगर आप समझें तो दो प्रमुख नाम हैं, कांग्रेस पार्टी से करण सिंह दलाल और भारतीय जनता पार्टी से गौरव गौतम। ये दो प्रमुख चेहरे हैं, दो प्रमुख कैंडिडेट हैं। प्रत्याशी और भी हैं। हरित बैंसला चुनाव लड़ रहे हैं आजाद समाज पार्टी और जननायक जनता पार्टी से। बैंसला के वो भी कार्यकर्ता नेता हैं, लेकिन और भी कई प्रत्याशी हैं। मुख्य जो मुकाबला है वो करण सिंह दलाल और गौरव गौतम के बीच है। करण सिंह दलाल का मैं कह दूं कि उनकी 35 साल की राजनीति है और उनके सामने गौरव गौतम जो भी 35 साल के युवा हैं, यानी कि एक तरफ 35 साल का अनुभव और एक तरफ 35 साल का युवा चुनाव मैदान में। खैर, मैं जिस मुद्दे पर आपसे हूं, जो मैंने आपसे शुरू में कहा था कि सहानुभूति वाला पक्ष कितना गहरा होता है। palwal के पूर्व विधायक हुआ करते थे subhash chaudhary.
subhash chaudhary Indian National Lokdal से वर्ष 2009 में एक बार विधायक बने थे। उससे पहले वो दो बार चुनाव हारे और उसके बाद वो एक बार चुनाव हारे। यानी कि 2009 में चुनाव जीतने से पहले subhash chaudhary 1996 और 2000 का चुनाव हार गए थे। 2005 के चुनाव में subhash chaudhary सुभाष कत्याल के साथ थे, लेकिन वो भी चुनाव जीत नहीं पाए थे। 2009 में subhash chaudhary खुद विधायक जरूर बन गए थे। 2014 में subhash chaudhary Indian National Lokdal से चुनाव लड़ते हुए चुनावी शिकस्त खा गए थे। 2019 का चुनाव subhash chaudhary लड़े नहीं और 2024 का चुनाव उस चुनाव से पहले यानी कि नामांकन का समय पूरा ही हुआ था कि उनको ब्रेन हेमरेज हुआ और ईश्वर ने उनको हमसे छीन लिया। subhash chaudhary की 13वीं हुई, 13वीं का इंतजार चल रहा था और 13वीं होने के साथ ही शुरू हो गई एक उनके परिवार की सियासत। यानी कि जो subhash chaudhary के परिवार से जो जुड़े हुए लोग थे, दोनों नेताओं के जो करण सिंह दलाल और गौरव गौतम, दोनों में एक प्रतिस्पर्धा शुरू हो गई कि subhash chaudhary की सियासत पर राजनीति करने वाले लोग या subhash chaudhary की विरासत पर राजनीति करने वाले लोग। हालांकि subhash chaudhary से पहले विरासत चौधरी कल्याण सिंह की थी, बाबू कल्याण सिंह की। हमने आपसे एक वीडियो शेयर किया था पिछले दिनों, तो बाबू कल्याण सिंह के दोहते निशांत भाटी ने मुझे हमारे कमेंट भी किया था और मुझे कहा भी था कि विरासतों से सियासत नहीं होती। खैर, subhash chaudhary की विरासत के नाम पर जो सियासत की बात मैं आपसे कह रहा था, subhash chaudhary की विरासत के नाम पर जो राजनीति करने वाले लोगों में प्रमुख मान लें तो उसके अंदर subhash chaudhary के भतीजे हैं मयंक चौधरी, एक उनके और भतीजे हैं पवन भड़ाना, दोनों पार्षद हैं आजकल। subhash chaudhary के यानी कि मयंक चौधरी की धर्मपत्नी पार्षद है और पवन भड़ाना खुद पार्षद हैं। उनके परिवार से महेंद्र भड़ाना, रन्नू भड़ाना है, ये दोनों पूर्व पार्षद हैं। उनके परिवार में और भी नेता, और अब मैं आपको सिलसिलेवार बताऊंगा कि कौन कहां गया, यानी कि सियासी विरासत कहां कहां बढ़ रही है। सबसे पहले मयंक चौधरी सामने आए और मयंक चौधरी ने अपना समर्थन दिया गौरव गौतम को। जब मयंक चौधरी यहां सामने आए तो फिर वहां सामने आए पवन भड़ाना, और पवन भड़ाना के साथ थे उनके ताऊ सचेंद्र भड़ाना। उन्होंने समर्थन दिया करण सिंह दलाल को। करण सिंह दलाल का समर्थन जाने के बाद में फिर दूसरी तरफ एक और चित्र जारी हुआ सोशल मीडिया पर, आप सबको देखें, ये चित्र जारी हुआ, ये खड़की चौधरी है, खड़क सिंह, ये भी चौधरी कल्याण सिंह के परिवार से हैं, subhash chaudhary के परिवार से हैं। इन्होंने अपना समर्थन दिया गौरव गौतम को।
मैं खड़क सिंह, subhash chaudhary का बड़ा भाई नंगला लक्की सिंह से सारा परिवार हमारा गौरव गौतम के साथ है।
जी।
और हमारी जितनी भी ये कॉलोनी है, जितने भी हमारे लोग हैं, जितने भी समाज के हमारे जितने लोग हैं जो subhash chaudhary के संपर्क में थे, और उनके बाद में उनको एक सच्ची श्रद्धांजलि यही होगी कि हम गौरव गौतम को पूरा समर्थन दे करके इनको विजयी बनाएंगे, इनका मान सम्मान पूरा रखेंगे। हमारे एक छोटे भाई का बच्चा पवन, उसने एक बहुत बड़ी भारी नालायकी करी है, हमें भी धोखा दे करके गया कि मैं कहीं नहीं जाऊंगा आप लोगों को पूछे बगैर, लेकिन उसने हमें धोखा दे करके वहां दूसरी जगह उसने समर्थन अपना किया है, उससे कोई हमें फर्क नहीं पड़ता है।
इधर खड़की सिंह ने अपना समर्थन दिया गौरव गौतम को, खड़क सिंह ने, तो फिर सामने आए चौधरी कल्याण सिंह के पोते, उन्होंने समर्थन अपना दिया विक्रम भड़ाना, उन्होंने अपना समर्थन दिया करण सिंह दलाल को।
मंत्री जी का बहुत बहुत स्वागत और ईश्वर से प्रार्थना है मंत्री जी अच्छे एक बहुमत से विजयी हों।
देखिए, आज सबसे पहले तो भूटानी जी, मैं आपके माध्यम से palwal क्षेत्र की देवतुल्य और बहादुर जनता का धन्यवाद करता हूं, जिन्होंने आज मंत्री जी के रोड शो में आकर मंत्री जी के रोड शो को कामयाब बनाया। और मैंने अपने जीवन में इतनी भीड़ palwal में कभी नहीं देखी, इसके लिए मैं palwal की जनता का धन्यवाद करता हूं। और आज हम सभी के आदर्श बाबूजी चौधरी कल्याण सिंह जी, उनके सुपुत्र मेरे बड़े भाई विक्रम भड़ाना जी ने मंत्री जी जो कि कांग्रेस पार्टी के प्रत्याशी हैं उनको आशीर्वाद दिया है। और हमारा जो परिवार है इस चुनाव में मजबूती के साथ मंत्री जी के साथ इस चुनाव को लड़ेगा। मैं आई हुई यहाँ आज हमारे घर पर जो समस्त सरदारी पधारी है, इलाके की सम्मानित जो सरदारियाँ मौजूद है, मैं समस्त सरदारी का अपने परिवार की तरफ से धन्यवाद करता हूँ।
अब इनके बाद में अंत में आई subhash chaudhary का बेटी का वीडियो जारी हुआ सोशल मीडिया पर। उसको कई लोगों ने जो जिस पार्टी को क्योंकि फायदा मिलना है वही शेयर करेंगे, कई सोशल मीडिया प्लेटफॉर्म्स पर शेयर हुआ subhash chaudhary की बेटी सविता का वीडियो, जिसमें वो कह रही हैं कि मेरे पिताजी गौरव गौतम को सपोर्ट करना चाहते थे और उस पर उन्होंने कहा कि गौरव गौतम को वोट किया जाए।
नमस्कार, मुझे मजबूरन ये वीडियो बनाना पड़ रहा है क्योंकि काफ़ी सारी अफवाहें मेरे पापा के और मेरे परिवार के खिलाफ बोली जा रही है मीडिया में।
मैं अपने लास्ट 2 दिनों में जो मेरे फादर के साथ जो बीता मैं वो बताना चाहती हूँ, उनके ऊपर क्या बीत रहा था वो बताना चाहती हूँ, क्योंकि मैं सबसे ज़्यादा क्लोज थी, वो मुझसे हर बात शेयर करते थे। तो लास्ट 2 दिन उनके लिए मुश्किल थे क्योंकि वो कांग्रेस से टिकट मांग रहे थे, वो उनको मिली नहीं। सिर्फ इस वजह से नहीं मिली क्योंकि करण दलाल के समधी हुड्डा जी थे और उन्होंने पापा को टिकट नहीं लेने दी। दूसरा मैं ये बोलना चाहती हूँ कि जब उनको टिकट नहीं मिली उसके नेक्स्ट डे उन्होंने मुझे बोला कि चलो अब मैं आराम से सोऊंगा। तो वो नेक्स्ट डे उठे और मुझे लगा कि वो अब नॉर्मल होंगे, बिल्कुल कुछ मतलब पॉलिटिक्स से अब उनका कोई लेना देना नहीं होगा। लेकिन 11-12 बजे के करीब मुझको फोन करके बोलते हैं कि नहीं, मैं ना सभी गौरव गौतम को सपोर्ट कर रहा हूँ। एंड मैं ये बोल रही कि पापा फिर से, तो is like नहीं, इस बारी मैं बिना किसी पार्टी को ज्वाइन किए, ना वो बीजेपी में थे ना वो कांग्रेस में थे, मैं गौरव गौतम को सपोर्ट कर रहा हूँ। और रात में वो मेरे एक दिन पहले रात में मेरे घर भी आए थे, 9 बजे के करीब आए थे रात में, और 10 बजे वो गौरव गौतम के साथ ही दिल्ली चले गए। और नेक्स्ट डे वो मॉर्निंग में, क्योंकि लेट आए थे तो मॉर्निंग में उन्होंने मुझे कॉल किया था, उसमें भी उन्होंने यही बताया कि सभी मैं गौरव गौतम को ही सपोर्ट करने वाला हूँ और मैं एक पंचायत रखने वाला हूँ ब्राह्मण धर्मशाला में, जहाँ पर ये मैं अपना समर्थन दूंगा लोगों के साथ। सो मैं आप सबसे अपील यही करती हूँ कि अपने जीते जी वो कभी भी करण दलाल को सपोर्ट नहीं करते, हो ही नहीं सकता था, क्योंकि बहुत कुछ गलत किया है उसने हमारे परिवार के साथ, हमारे पापा के साथ और इवन जनता के साथ, पूरे लोगों के साथ। पापा सब लोगों की लड़ाई लड़ते थे, तो अगर आप लोगों को थोड़ा भी लगता है कि पापा ने आप लोगों के लिए कोई लड़ाई लड़ी है या कुछ किया है और आप कोई सच्ची श्रद्धांजलि देना चाहते हैं तो वो गौरव गौतम को जिता कर ही दे सकते हैं। आप अपना वोट गौरव गौतम को दीजिए, उनकी आत्मा को शांति मिलेगी, because वो कभी भी नहीं, not even 1% करण दलाल को सपोर्ट कर सकते थे, जीते जी बिल्कुल नहीं।
मेरा आपको बताने का मकसद ये था कि आखिर परिवार एकदम से ऐसे छिन्न भिन्न कैसे हो जाता है। उसी परिवार के लोग अगर सियासत, उनकी विरासत के नाम पर सियासत कर रहे थे, तो जब subhash chaudhary जी का टिकट कटा था तो फिर परिवार से किसी को उस टाइम चुनाव मैदान में उतारा जा सकता था। अगर वो भी नहीं हुआ, क्योंकि वो समय नहीं बचा था, पहले कोई चुनाव मैदान में आया नहीं, तो उसके बाद में ये भी हो सकता था कि परिवार ही कोई फैसला कर लेता अगर किसी को समर्थन देना ही था तो। हालांकि मैं तो ये समझता हूं कि सहानुभूति के नाम पर कहीं मतदान की बात नहीं चला करती, और बड़ा स्पष्ट बात है कि विरासत की सियासत अपने लिए तो होती है, विरासत की सियासत को आप आगे एकदम से अग्रेषित भी नहीं कर सकते।
क्योंकि जो मतदाता होता है, मतदाता का फैसला होता है। मतदाता जब वोट किया करता है, जब वोटर अपना वोट करता है तो वोटर के सामने कई बातें होती हैं। आप चाहे छोटे नेता लें या बड़े नेता लें, वोटर हो सकता है कि ए को तो वोट दे रहा हो, लेकिन ए के परिवारजनों के कहने से वो बी और सी को भी वोट देगा। या अगर वोटर की भावना उसे ऐसा लगेगा कि मेरी भावना से खिलवाड़ हो रहा है, तो फिर उस समय वो अपना फैसला करेगा। अब अगर बात पवन भड़ाना की आती है तो पवन भड़ाना दुहाई देते हैं कि भाई उनका टिकट कटवा दिया एक साजिश के तहत, और उस टिकट कटने की वजह से वो कहते हैं कि उन्होंने समर्थन करण सिंह दलाल को दिया। लेकिन पवन भड़ाना की इस बात पर उनके जो चचा है खड़गी, चौधरी खड़क सिंह, चौधरी खड़क सिंह कहते हैं कि अगर कुछ ऐसा था तो पवन भड़ाना को परिवार में आना चाहिए था। subhash chaudhary का जाना वाकई इस palwal विधानसभा क्षेत्र के लिए एक गमगीन घटना है। subhash chaudhary जनता से जुड़े हुए व्यक्तित्व थे, इसमें कोई दो राय नहीं है, और उनका देहावसान हुए अभी अभी मात्र उनका जो निधन हुए एक महीना भी नहीं हुआ। उनकी जो तेरहवीं होने के साथ ही उसी शाम को जो राजनीति शुरू हुई, इसको लेकर तमाम प्रकार के लोगों के बीच भी चर्चाएं हैं। चर्चाएं इस प्रकार की भी हैं कि लोग एक दूसरे से सुगबुगाहट में पूछ रहे हैं कि आखिर चल क्या रहा है। और मेरा भी आपसे एक सवाल है जो मेरे palwal से जुड़े हुए सुधी दर्शक हैं कि क्या इस प्रकार की सहानुभूति वाली राजनीति ये क्या मतदाता को दिग्भ्रमित करने के लिए नहीं होती? और एक प्रमुख सवाल मेरा ये है कि लोकतंत्र की एक सुंदरता है, लोकतंत्र की सुंदरता के लिए क्या इस प्रकार के प्रयोग होना कितना उचित है और कितना अनुचित? कमेंट्स बॉक्स में आप जरूर बताएं। जुड़े रहें हमारे साथ, देखते रहें Desh Rojana.
हमारे साथ जुड़े रहने के लिए सब्सक्राइब करें Desh Rojana के यूट्यूब चैनल को और नई वीडियो की नोटिफिकेशन पाने के लिए बेल आइकन जरूर दबाएं।
अगर आप ये वीडियो Facebook या इंस्टाग्राम पर देख रहे हैं तो पेज को लाइक और फॉलो ज़रूर करें और ज़्यादा से ज़्यादा शेयर करें।